Namaskar doston, अक्सर मेरे से पेशेंट्स ये पूछते हैं कि मुझे पाइल्स है, मुझे क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या करना चाहिए। लेकिन जो मेन पॉइंट है, जो मेन चीज़ है, वो कोई नहीं पूछता, न कोई जानता है कि अगर किसी को पाइल्स है तो उसे क्या करना चाहिए जिससे उसकी पाइल्स की प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, या अगर आपको पाइल्स नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपको पाइल्स की प्रॉब्लम हो ही ना। तो वो एक पॉइंट के बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगा। सिर्फ एक पॉइंट के बारे में, एक चीज़ के बारे में आप जानेंगे तो आपको पाइल्स कभी नहीं होगा। अगर पाइल्स है तो आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। हम सब जानते हैं जब हम खाना खाते हैं तो खाना चबाते हैं, उसके बाद हमारी खाने की नली से खाना पेट तक जाता है, पेट में कुछ जूसेस मिलते हैं, उसके बाद वो पेट से खाना हमारी छोटी आंत तक जाता है। छोटी आंत में वो खाना अच्छे से पचता है, उससे पूरे जूसेस, पूरे पदार्थ हमारा शरीर ले लेता है। उसके बाद वो जो लास्ट का प्रोडक्ट है जिसे हम मल बोलते हैं, स्टूल बोलते हैं, वो जाता है हमारी बड़ी आंत से होते हुए हमारे रेक्टम से निकल जाता है। दोस्तों, बड़ी आंत में एक मूवमेंट होता है जिसको हम पैरास्टेटिक मूवमेंट बोलते हैं। ये जिगजैग मूवमेंट होता है, ऐसे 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 होता है। तो जो मल है वो पहले ऊपर जाता है, फिर उसके बाद ऐसे ट्रेवल करता है और नीचे निकल आता है। जब हमें मोशन लगता है तो एक इनवॉलेंट्री सेंसेशन होता है, हमें सेंसेशन होता है कि हमें मोशन करने जाना है। ऐसे में जो आपका मल है वो थोड़ा सा रेक्टम में रहता है, हल्का सा आपके लार्ज इंटेस्टाइन में रहता है, और जो हल्का सा जिगजैग मूवमेंट है उसके कारण आपको मोशन का सेंसेशन होता है कि आपको मोशन करने जाना है। लेकिन ये आपके ऊपर है कि आप उसे थोड़ा सा रोक सकते हैं और आप जा भी सकते हैं। तो ये इनवॉलेंट्री मोस्टली नहीं होता। कभी-कभी लूज मोशंस हो जाए तो अलग बात है कि बिल्कुल अब जाना ही जाना है, लेकिन मोस्टली जो है वो इनवॉलेंट्री नहीं होता। इनवॉलेंट्री का मतलब क्या होता है? इनवॉलेंट्री मतलब अपने आप हो जाना। तो ये वॉलेंट्री होता है, आपको खुद जाना पड़ता है, फिर आप मोशन करते हैं और फिर आपका मल जो है वो एनस के थ्रू बाहर निकल आता है। दोस्तों, जब हम मल त्यागने जाते हैं तो हम शुरुआत में जैसे ही हल्का प्रेशर लगाते हैं तो हमारा मल काफ़ी हद तक बाहर निकल आता है, लेकिन थोड़ा सा मल कभी-कभी हमारे एनस में रहता है, वो बहुत कम रहता है। मान लीजिए कि बहुत ही कम, लगभग मान लीजिए कि पंद्रह बीस ग्राम इससे ज़्यादा मल नहीं बचता है एनस में, और उसी मल के चक्कर के कारण हमें पाइल्स होता है। कैसे दोस्तों? वो जो मल है एनस में जो है उससे हमें बहुत सेंसेशन होता है, ऐसा लगता है कि पेट साफ नहीं हुआ है, लेकिन होता वो मल बहुत थोड़ा सा है। वो अगर रह भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा जब फिर से मल आएगा और फिर से जब आप खाना खाएंगे तो जो आपकी प्रक्रिया होगी उसके कारण फिर से जो मल आएगा उसके साथ वो आराम से निकल जाएगा, नेक्स्ट डे या शाम तक आराम से वो निकल जाएगा। लेकिन वो जो मल का सेंसेशन है उसके कारण हम प्रेशर लगाते हैं, और जब हम प्रेशर लगाते हैं, क्योंकि थोड़ा सा है और पैरास्टेटिक मूवमेंट के थोड़े से नीचे है, तो प्रेशर के कारण वो निकलता है। और जब प्रेशर लगता है वो मसल और उस एरिया में, तो वहाँ की जो वेन होती है, जो नसें होती हैं, उसमें भी प्रेशर लगता है, और उस प्रेशर के कारण वो वेन धीरे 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 कमज़ोर हो जाती हैं और फूलने लगती हैं और फिर बाहर आ जाती हैं, जिसे हम पाइल्स बोलते हैं। तो अगर आपको पाइल्स नहीं है तो आपको करना क्या है? जो वो थोड़ा सा मल है वो आपको महसूस तो हो रहा है, लेकिन आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे में आपको प्रेशर लगाना नहीं चाहिए और उस समय आप उठ जाएं और उसके बाद शाम तक अगर प्रेशर बने फिर से तो फिर से आप जाएं और फिर वो मल निकल जाएगा। मोस्टली होता क्या है कि हम प्रेशर बहुत लगाते हैं और कुछ लोगों की आदत होती है कि पेट साफ़ नहीं हो रहा है, पेट साफ़ नहीं हो रहा है, जिसके कारण वो प्रेशर बहुत ज़्यादा लगाते हैं और अल्टीमेटली कुछ दिन बाद, कुछ सालों बाद उन्हें पाइल्स की प्रॉब्लम होती है, फिर ऑपरेशन कराते हैं, फिर पाइल्स की प्रॉब्लम होती है, फिर ऑपरेशन कराते हैं, मेडिसिन्स खाते हैं। लेकिन जो मेन प्रॉब्लम है उनकी, जो वो प्रेशर लगा रहे हैं, वो वो लगाते रहते हैं, जिससे उनकी प्रॉब्लम बनी रहती है। पाइल्स के बाद भी, ऑपरेशन के बाद भी उन्हें दर्द, चुभन, जलन होती है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं अपने रेक्टम में, अपने गुदा द्वार में, जिससे गुदा द्वार जो है वो काफ़ी सेंसिटिव हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको पाइल्स से बचना है, अगर आपको फिशर से बचना है, तो प्रेशर कम लगाइए। एक बार में पेट साफ जितना होता है उसे हो जाने दीजिए। अगर थोड़ा सा मल बचा रहता है तो उसे आप दिमाग में रखिए कि जो आपको महसूस हो रहा है वो बहुत थोड़ा सा मल है, उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आप ये दिमाग में रख के उठ जाते हैं तो आपको फिर पाइल्स की प्रॉब्लम कभी भी नहीं होगी। अगर आपको पाइल्स है तो आप एक बार में जितना पेट साफ हो रहा है उसे हो जाने दीजिए, प्रेशर मत लगाइए, जिससे आपका पाइल्स जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर आपको पाइल्स नहीं है तब भी आप एक बार में जितना मल निकल रहा है उसे निकल जाने दीजिए, प्रेशर मत लगाइए। अगर आप प्रेशर लगाते हैं और इसकी आदत आपने बना ली है तो मान लीजिए कि आपको पाइल्स होगा ही होगा। दोस्तों, पाइल्स से बचने के लिए ये सबसे बेस्ट तरीका है और इस तरीके के बारे में आपको कोई जानकारी नहीं है।
अब जानकारी हो गई है तो आप इस तरीके को अपनाएं और ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं। आशा करता हूं कि आपको ये video अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों इस video को शेयर ज़रूर करिएगा और जिनको पाइल्स की प्रॉब्लम है तो उनको शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत लोगों को कम नॉलेज है इस चीज़ के बारे में, तो ज़रूर इस video को शेयर करिएगा। नीचे मैसेज सेक्शन है तो मैसेज ज़रूर करिएगा। इस video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.